बंगाल की खाड़ी से आ रहा संकट, यूपी बिहार में जमकर बरसेंगे बदरा। मानसून धीरे धीरे अपने अंतिम दौर में पहुंच रहा है। देश के पूर्वी राज्यों में भारी बारिश हो रही है। आईएमडी ने बताया कि पिछले 24 घंटों में पूर्वी उत्तर प्रदेश, पूर्वी मध्य प्रदेश, बिहार, छत्तीसगढ़, पश्चिम बंगाल के गंगा वाले भाग और ओडिशा में भारी बारिश हुई। आज भी भारी बारिश का दौर जारी रहेगा। वहीं दिल्ली एनसीआर की बात करें तो आज बारिश की संभावना नहीं है। लगभग दिन भर आसमान साफ रहेगा। कभी कभी आसमान में हल्के बादल छाए रह सकते हैं। आपको बता दें कि दिल्ली में रविवार को इस साल का पहला डेंगू से मारने वाला पेशेंट मिला और इसके अब तक छह सौ पचानवे केस दर्ज किए गए हैं। यूपी के चौंतीस औद्योगिक क्षेत्रों की बदलने वाली है सूरत। इस योजना के तहत यूपी सिडा करेगा काम। प्रदेश के औद्योगिक ढांचे को मजबूत करने के लिए उत्तर प्रदेश राज्य औद्योगिक विकास प्राधिकरण चौंतीस औद्योगिक क्षेत्र की सूरत बदलेगा। इसके लिए औद्योगिक विकास प्राधिकरण द्वारा कवायद शुरू कर दी गई है। ऐसे चौंतीस औद्योगिक क्षेत्र को चुना गया है जो पुराने हैं और जिनके औद्योगिक स्वरूप में काफी परेशानियां और समस्याएं आ रही हैं। अब इनको एक बार फिर से कायाकल्प करके उनकी औद्योगिक स्वरूप को वापस लाया जाएगा। इसके लिए एक सौ पच्चीस करोड़ खर्च किए जाएंगे। दलहनी फसल के लिए काल है बारिश, रोग लगने से उत्पादन हो जाता है प्रभावित, कीमतों में भी आ सकता है उछाल। उत्तर प्रदेश और देश भर में सितंबर के महीने में बरसात हो रही है और आगे आने वाले हफ्ते में भी बरसात होने की उम्मीद मौसम वैज्ञानिक जता रहे हैं। यह बरसात किसान और आम आदमी के लिए परेशानी का सबब बन सकता है, क्योंकि इससे दलहन की फसल पर असर पड़ सकता है और दालों के दाम आसमान पर पहुंच सकते हैं। दलहनी फसलों के लिए ज्यादा पानी नुकसानदायक होता है, ऐसे में फैसले खराब होने का खतरा बना हुआ है। अयोध्या सांसद अवधेश संग कश्मीर चुनाव प्रचार में उतरेंगे अखिलेश यादव, सपा के मुस्लिम नेता भी झोंकेंगे ताकत। जम्मू कश्मीर के विधानसभा चुनाव समाजवादी पार्टी अब दमखम के साथ लड़ेगी। इसके लिए सपा मुखिया अखिलेश यादव खुद मैदान में उतरने जा रहे हैं। इसके साथ ही अयोध्या फैजाबाद सीट के सांसद अवधेश प्रसाद भी घाटी में प्रचार करते दिखेंगे। यही नहीं, युवा सांसदों के अलावा मुस्लिम नेताओं की टीम भी समीकरण साधने के लिए जुटेगी। हिंदुत्व के मुद्दे को धार, आरक्षण पर विपक्ष के नैरेटिव को करेगी तार-तार। यूपी उपचुनाव को लेकर बीजेपी ने बनाया खास प्लान। हरियाणा, जम्मू कश्मीर में पीएम नरेंद्र मोदी की रैलियां शुरू हो गई हैं। दोनों राज्यों में शनिवार को पीएम मोदी के भाषण में विपक्षी दलों पर दिखाए गए तेवरों से मुद्दों की तस्वीर लगभग साफ हो गई है। ऐसे में चुनाव में भाजपा सांस्कृतिक राष्ट्रवाद, विकास, विपक्ष के विलुप्तीकरण, महिला, किसान, युवा की बात तो करेगी ही, साथ ही आरक्षण संविधान को लेकर तय किए गए नैरेटिव को तोड़ने का भी भरसक प्रयास होगा। उधर यूपी में CM yogi आदित्यनाथ ने पार्टी सरकार की तय रणनीति के साथ साथ काशी का मुद्दा भी गरमा दिया है। पहाड़ी इलाकों में बारिश से उफनाई यमुना नदी, नाव के सहारे सड़क पार कर रहे राहगीर। बरसात के इस आखिरी दौर में पहाड़ी क्षेत्रों में लगातार हो रही बारिश से गंगा जमुना का जलस्तर बढ़ गया है। तो वहीं चित्रकूट से बहने वाली यमुना नदी का जलस्तर भी अपने रौद्र रूप में आ गया है। यमुना नदी का जल स्तर बढ़ जाने से अब लोगों को काफी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। जलस्तर बढ़ जाने से लोगों को आवागमन में अब नाव के सहारे रोड को पार करना पड़ रहा है, तो वहीं कई लोग रोड में भरे पानी में जान जोखिम में डालकर सड़क पार करते हुए नजर आ रहे हैं। बहराइच में नहीं खत्म हो रहा भेड़िए का आतंक, अब आदमखोर ने तेरह साल के बच्चे पर किया हमला। उत्तर प्रदेश के बहराइच में आदमखोर भेड़िए का आतंक थमने का नाम नहीं ले रहा है। पांचवें भेड़िए के पकड़े जाने के बाद अकेला बचा छठा भेड़िया लगातार शिकार की तलाश में महिलाओं और बच्चों पर हमला कर रहा है। रविवार रात भी भेड़िए ने घर के छत पर सो रहे तेरह वर्षीय अरमान अली पर हमला किया। हमले में तेरह साल अरमान अली घायल हो गया। उसे सामुदायिक स्वास्थ्य में प्राथमिक इलाज के बाद मेडिकल कॉलेज बहराइच रेफर कर दिया गया। मुख्तार अंसारी को नहीं दिया गया था जहर, मजिस्ट्रियल जांच में सामने आई मौत की वजह। उत्तर प्रदेश के बांदा जेल में बंद माफिया मुख्तार अंसारी की मौत के मामले में चल रही मजिस्ट्रियल जांच रिपोर्ट आ गई है। रिपोर्ट में मौत की वजह जहर नहीं बल्कि हार्ट अटैक होना पाया गया है। रिपोर्ट प्रशासन ने शासन को भेज दी है। इसके पहले पोस्टमार्टम व बिसरा जांच रिपोर्ट में भी जहर की पुष्टि नहीं हुई थी। इससे अब स्पष्ट हो गया है कि मुख्तार अंसारी की मौत की वजह हार्ट अटैक ही थी। जन शिकायतों के निस्तारण में लापरवाही पर सख्त हुए मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, अफसरों को दे दी वार्निंग। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने रविवार को आगामी त्योहारों को देखते हुए कानून व्यवस्था की समीक्षा की। इस दौरान मुख्यमंत्री ने जिले के डीएम और पुलिस कप्तानों को अहम दिशा निर्देश दिए और कहा कि तय समय में जन शिकायतों का निस्तारण न करने वाले अफसर कार्रवाई के लिए तैयार रहें। मुख्यमंत्री ने कहा कि किसी भी मामले में झूठी रिपोर्ट देने वाले अफसरों पर सख्त कार्रवाई होगी। अखिलेश यादव के बयान से अयोध्या के संत नाराज, सरयू पर दी तिलांजलि। प्रभु राम की नगरी अयोध्या के सरयू तट पर आज साधु संतों ने एक ऐसा कार्य किया जिसकी चर्चा पूरे देश में हो रही है। समाजवादी पार्टी के प्रमुख अखिलेश यादव द्वारा साधु संतों को माफिया कहे जाने पर अयोध्या में संतों का विरोध थमने का नाम नहीं ले रहा है। बाल संत दिवाकर आचार्य जी महाराज के नेतृत्व में आज दर्जनों साधु संतों ने सरयू नदी की जलधारा में खड़े होकर अखिलेश यादव को तिलांजलि दी। बाढ़ का कहर, बेबस हुआ लखीमपुर खीरी, दो सौ पचास गांव में नदियों ने मचाई तबाही। उत्तर प्रदेश के लखीमपुर खीरी में शारदा, घाघरा और मोहना नदी ने जिले में जमकर तबाही मचा रखी है। जिले के दो सौ पचास से अधिक गांव इन नदियों के रौद्र रूप का सितम के चलते बेबस हो गए हैं। हजारों एकड़ फसल बर्बादी के कगार पर है। पाँच लाख से अधिक की आबादी भारी मुसीबत का सामना कर जीवन यापन कर रही है। बाढ़ से किसानों को भारी नुकसान होने की संभावना जताई जा रही है। ताजमहल घूमने गया शख्स, गार्डन के किनारे कान में लपेटी जनेऊ, फिर पेशाब से सींच दिए पेड़ पौधे। भारत में कई ऐसी जगहें हैं जो अपनी खूबसूरती की वजह से पूरी दुनिया में मशहूर है। इन जगहों को देखने के लिए दूर दूर से लोग आते हैं। इसमें से ताजमहल का नाम सबसे ऊपर आता है, लेकिन शायद भारतीयों को ही इस जगह की कद्र नहीं है। एक वीडियो में कुछ पर्यटकों द्वारा ताजमहल के गार्डन के किनारे ही पेशाब करना दिखाया गया। ये देखने के बाद प्रशासन के होश उड़े हुए हैं। ताजमहल के बाहर अंदर इतनी कड़ी सुरक्षा के बावजूद पर्यटकों की ऐसी हरकत ने सबको हैरान कर दिया।
यूपी में पशु प्रेमी हो जाएं सावधान, अब बिना रजिस्ट्रेशन के कुत्ता बिल्ली पाला तो लगेगा तगड़ा जुर्माना। यूपी के ग्रेटर नोएडा में पशु प्रेमियों के लिए बड़ी खबर है। ग्रेटर नोएडा प्राधिकरण की तरफ से पालतू जानवरों के लिए पहले से चली आ रही नीति में संशोधन करते हुए एक आदेश जारी किया गया है। इस आदेश को जून में हुई बोर्ड बैठक में पारित किया गया था। इस आदेश के अनुसार पालतू जानवरों का पंजीकरण अनिवार्य कर दिया गया है। इसके अलावा आवारा जानवरों को खाना खिलाने के इच्छुक लोगों के लिए एक जगह निर्धारित की जाएगी। बारिश के चलते मेरठ में बड़ा हादसा, भरभराकर गिरा दो मंजिला मकान, बारह लोग मलबे में दबे। उत्तर प्रदेश के कई जिलों में लगातार बारिश हो रही है। इसी बारिश के चलते मकान गिरने से मलबे में बारह लोग दब गए, जिसके बाद जिले भर में हड़कंप मच गया। घटना की सूचना मिलते ही मौके पर पुलिस पहुंची और रेस्क्यू ऑपरेशन जारी कर पुलिस की टीम और स्थानीय लोग मलबे के ढेर से लोगों को निकालने में लगे हैं। यह घटना थाना लिसाड़ी के क्षेत्र के जाकिर कॉलोनी की है। दिव्यांगों के लिए खुशखबरी, अब फ्री में मिलेंगे सभी कृत्रिम अंग, बस फटाफट कर लें आवेदन। यूपी में जिला प्रशासन गौतमबुद्ध नगर ने दिव्यांगजनों के सशक्तिकरण की दिशा में एक महत्वपूर्ण पहल की है। जिला दिव्यांगजन सशक्तिकरण अधिकारी आशीष कुमार सिंह ने बताया कि उत्तर प्रदेश सरकार के दिव्यांगजन सशक्तिकरण विभाग द्वारा इस योजना का संचालन किया जा रहा है। इसके अंतर्गत ट्राईसाइकिल, व्हीलचेयर, कान की मशीन, बैसाखी और सेंसर स्टिक जैसे सहायक उपकरण पात्र दिव्यांगजनों को निःशुल्क उपलब्ध कराए जाएंगे। इस योजना का लाभ उठाने के लिए ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। कौन होगा दिल्ली का अगला मुख्यमंत्री? अब क्या करेंगे अरविंद केजरीवाल? अरविंद केजरीवाल के इस्तीफे के बाद दिल्ली का अगला मुख्यमंत्री कौन होगा? आम आदमी पार्टी की सरकार में स्वास्थ्य मंत्री सौरभ भारद्वाज ने सोमवार को इन तमाम अटकलों पर विराम लगाने की कोशिश की। उन्होंने बताया कि सोमवार की छुट्टी की वजह से मंगलवार को तय हो जाएगा कि सीएम कौन होगा। उन्होंने ये बातें दिल्ली स्थित आम आदमी पार्टी कार्यालय में कही। कांग्रेस के हर दांव की काट, मोदी सरकार उठाने जा रही अनुच्छेद तीन सौ सत्तर जैसे बोल्ड कदम, कुंद होगी राहुल की राजनीति। पीएम नरेंद्र मोदी की अगुवाई वाली एनडीए सरकार अपने इसी कार्यकाल में एक राष्ट्र एक चुनाव को लागू करेगी। इसके साथ ही मोदी सरकार कांग्रेस के हर दांव की काट निकाल रही है। इन कदमों से विपक्ष को भारी झटका लगने की उम्मीद है। बीजेपी के सूत्रों ने यह भी कहा कि जनगणना की प्रक्रिया भी जल्द शुरू होगी। इसके साथ ही चुनाव के बाद कम से कम समय में जम्मू कश्मीर को राज्य का दर्जा बहाल कर दिया जाएगा। सरकार के सूत्रों ने बताया कि एक राष्ट्र एक चुनाव एक हकीकत होगा। उन्होंने कहा कि निश्चित रूप से इसे इसी कार्यकाल में लागू किया जाएगा। पिछले महीने स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर अपने संबोधन में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक राष्ट्र एक चुनाव की वकालत की थी और तर्क दिया था कि बार-बार चुनाव होने से देश की प्रगति में बाधा आती है। बुजुर्गों को छह हजार, महिलाओं को तीन हजार पाँच सौ में सिलेंडर, कांग्रेस अपने टेस्टेड फॉर्मूले पर करेगी धमाका। हरियाणा विधानसभा चुनाव के लिए कांग्रेस पार्टी का घोषणा पत्र 17 सितंबर को जारी किया जा सकता है। कांग्रेस के सूत्र के मुताबिक 17 सितंबर को जारी होने वाले हरियाणा कांग्रेस के घोषणा पत्र में कई वायदे किए जा सकते हैं। इनमें कर्नाटक और हिमाचल प्रदेश की तर्ज पर आम जनता के लिए कांग्रेस राज्य का खजाना खोलने की घोषणा कर सकती है। कांग्रेस के सूत्र के मुताबिक घोषणा पत्र में कई बड़ी बातें शामिल हो सकती हैं।
जिनमें बुजुर्गों को हर महीने छह हजार रुपए वृद्धावस्था पेंशन देने का ऐलान किया जा सकता है। इसके साथ ही महिलाओं के खाते में तीन हजार रुपए प्रति माह भेजने की घोषणा हो सकती है। हरियाणा भाजपा में बवाल, अनिल विज की दावेदारी पर धर्मेंद्र प्रधान का बयान। हरियाणा विधानसभा चुनाव को लेकर सत्ताधारी भाजपा में बवाल मचा हुआ है। राज्य में पाँच अक्टूबर को मतदान है। टिकट बंटवारे को लेकर पहले ही भाजपा के भीतर कोहराम मचा हुआ था। अब संभावित मुख्यमंत्री को लेकर पार्टी में बवाल मच गया है। दरअसल पार्टी के वरिष्ठ नेता अनिल विज ने चुनाव जीतने की स्थिति में खुद को सीएम बनाए जाने की मांग की है। उन्होंने कहा है कि वह राज्य में एक सबसे वरिष्ठ पार्टी नेता हैं और जनता भी चाहती है कि वह सीएम बने। धर्मेंद्र प्रधान ने रविवार को कहा कि हरियाणा के मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी भाजपा के मुख्यमंत्री पद का चेहरा है और पार्टी उनके नेतृत्व में राज्य में जीत की हैट्रिक बनाएगी। पहाड़ों पर आफत वाली बरसात, हिमाचल में अलर्ट जारी, हरियाणा में भी बारिश। हिमाचल प्रदेश में भारी बारिश का सिलसिला जारी है। आलम यह है कि कई जिलों में मुख्य सड़कें बंद कर दी गई हैं, बिजली आपूर्ति बाधित हो गई है। इस बीच मौसम विभाग ने 21 सितंबर तक राज्य में बारिश की भविष्यवाणी की है। हालांकि इतनी बारिश होने के बावजूद भी 1 जून से 15 सितंबर तक 18 फीसदी बारिश कम हुई है। सूबे में औसत छह सौ नवासी मिमी के मुकाबले पाँच सौ बासठ मिमी बारिश हुई है। प्रधानमंत्री जी गरीबों के मुफ्त अनाज की हो रही ब्लैक मार्केटिंग, पंचायत मेंबर ने सीधे पीएमओ से लगा दी गुहार। बिहार के एक शख्स ने अपने गांव में प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना के तहत गरीबों को मुफ्त अनाज की ब्लैक मार्केटिंग की शिकायत सीधे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से की है। मुजफ्फरपुर के सकरा ब्लॉक के जोगनी बेरुआडीह पंचायत समिति के सदस्य और बीजेपी के पंचायत संयोजक आशुतोष कुमार ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को सीधे एक मैसेज भेजा। पीएमओ को भेजे मैसेज में उन्होंने कहा कि महोदय, मैं आपका ध्यान पीडीएस के जरिए पीएमजीकेवाई के लिए खाद्यान्न की कालाबाजारी की ओर आकर्षित करना चाहता हूं, जिसे दो गांवों जोगनी जगह और जोगनी गंगा, ब्लॉक सकरा, जिला मुजफ्फरपुर, बिहार के लिए विजय कुमार ठाकुर उर्फ मुन्ना ठाकुर द्वारा चलाया जा रहा है। क्या आतिशी बनेंगी दिल्ली की नई मुख्यमंत्री? देश की राजधानी दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने शनिवार को चौंकाने वाली घोषणा की। उन्होंने घोषणा की कि वह दो दिनों मुख्यमंत्री पद छोड़ देंगे। केजरीवाल के इस्तीफे की घोषणा करते ही सियासी गलियारों में तूफान आ गया। केजरीवाल ने इस्तीफे की घोषणा करते हुए कहा, आज मैं आपकी अदालत में आया हूँ, जनता की अदालत में आया हूँ, आपसे पूछने आया हूँ कि क्या आप केजरीवाल को ईमानदार मानते हो कि गुनहगार मानते हो। दो दिन के बाद मैं सीएम पद से इस्तीफा देने जा रहा हूँ। उनके ऐलान के बाद अब अटकलें लगाई जा रही है कि दिल्ली का अगला मुख्यमंत्री कौन होगा। भजनलाल सरकार राजस्थान के सौ किसानों को भेजेगी विदेश, आप भी जा सकते हैं, जाने क्या है शर्तें। राजस्थान की भजनलाल सरकार सूबे के सौ युवा और प्रगतिशील किसानों को ट्रेनिंग के लिए विदेश भेजेगी। इसके लिए इच्छुक किसानों से आवेदन मांगे गए हैं। युवा प्रगतिशील किसान अपने नजदीकी ईमित्र केंद्र के माध्यम से राज किसान साथी पोर्टल पर 25 सितंबर तक ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। कार्यक्रम से संबंधित जानकारी के लिए किसान कृषि, उद्यान और पशुपालन विभाग से संपर्क कर सकते हैं। कृषि क्षेत्र में ट्रेनिंग के लिए आवेदन करने वाले किसानों की उम्र 55 वर्ष से कम होने के साथ ही उनके पास वैध पासपोर्ट होना आवश्यक है।